सुपरभात बच्चो आज हम कक्षा आर्ट की दिवानों की हस्ती कविता का अध्यन करने जा रहे हैं यह आज आपका चोथा यानि की फोर्थ चेप्टर आप लोगों का CBSC पैटरन नवीन पाठकरम के अनुसार में आप लोगों को पढ़ा रही हूं इससे पहले तीन लेसन में आप लोगों को पढ़ा चुकी हूं तो आज हम अध्यन करेंगे दिवानों की हस्ती दिवानों की हस्ती कविता की लेकर हैं उनके जो कवी हैं उनका नाम है सबी आप ल philanthrop जानते होंगे अगर नहीं जानते तो आप लोगों को पता होना चाहिए भगवती चहरन वर्मा और ये जो कविता है बहुत ही प्रसिद्ध कविता है बहुत सारे कवी समेलनों में, बहुत सारे कवीएस के विद्यार्थियों के दुआरा इस कवीता को बार बार कई मंचों पर अलग अलग तरीके से इसका वाचन किया गया है तो कवीता को शुरू करने से पहले हम इसके कुछ कठीन शब्दार का अध्यन कर लेते हैं इसमें पहला शब्द है हस्ती, हस्ती का यहां पर अर्थ होता है अस्तित्व यानि कि पहचान आलम एक शब्द आया है, आलम का अर्थ होता है दुनिया एक माहूल यानि की वातावरन स्वच्छन एक शब्द आया है कवीता के अंदर, तो अपनी इच्छा के अंसार चलने वाला, मतलब जो सोतंत्र है सभी से मैं जो कवीता का वाचन करूँगी और साथ साथ में आप लोगों को हर एक पंक्तियों का भावार्थ आप लोगों को मैं बताती जाओंगी थोड़ा सा संग शेप में मैं पहले बता देती हूँ ये जो कवीता है ये स्वाधिन्ता पुरू लिखी गई है इसमें कवी ने राश्टर पर बलिदान होने वाले बली वीरों की मनोदशा का वनन किया है कि जो वीर होते हैं तो उनोंने उनकी जो मनोदशा याने की जो उनका मन के अंदर जो भाव है वो क्या क्या होते थी ठीक है तो आप समझी गयोंगे यह जो कवीता है अंग्रेजों के समय की लिखी हुई कवीता है और इसमें कवी ने उन वीरों का वनन किया है उनके मन के भावों को यहां पर उजागर किया है जो कभी देश की अजादी का सपना देखते थे चलिए शुरू करते हैं हम दिवानों की क्या हस्ती है आज यहां कल वहां चले मस्ती का आलम साथ चला हम धूल उड़ाते जहां चले आए बनकर उल्लास अभी आशू बनकर बहे चले अभी सब कहते ही रह गए अरे तुम कैसे आए कहां चले तो मैं अब पंक्तियों का आपको भावार्त बता देती हूँ हम दिवानों की क्या हस्ती यहां पर कवी ने दिवानी जो एक शब्द यूज किया है वो किसके लिए किया है ये वीरों के लिए किया है जो देश को आजाद करवाने लिए उस समय अंग्रेजों से लोहा ले रहे थे ठीके तो हम दिवानों की क्या हस्ती मतलब यहां पर वो दिवाने वो वीर कह रहे हैं हमारी क्या पहचान हमारा क्या अस्तितुर हम आज यहां कल वहां इस पंक्तिकार्थ आप लोगों को ध्यान से समझना है इससे प्रश्न भी बनेगा है आज यहां कल वहां चले मस्तिका आलम साथ चला हम धूल उडाते जहां चले यहां पर वीर क्या यह बात क्या कह रहेंगी हम आज हैं यहां कल वहां चले वो तो देश को आजाद करवाने के लिए हमेशा ततपर रहने वाले वीर हैं तो वो बता रहे हैं हम दिवानों की कोई पैचान नहीं है यह जरूरी नहीं है कि आज हम यहां हैं और यहां पर ही रहेंगे ऐसा नहीं है वो देश के लिए कहीं भी हो सकते हैं इस कर्थ क्या है कि अंग्रेज उनको कभी भी पकड सकते हैं और पकड का उनको जेल में डाल सकते हैं तो इसलिए जो वीरों ने जो बात कहिए है आज यहां कल वहां चले मतलब आज हम आप लोगों के साथ बेटे हैं लेकिन हमारा कल का कोई भरोसा नहीं है कि कल आप लोगों के साथ होंगे कि नहीं होंगे क्योंकि उन्होंने अपने पूरी तरीके से अपना जो सर्वसो है वो पूरी तरीके से देश पर उन्होंने निचावर कर दिया है मस्ती का आलम साथ चला हम धूल उडाते जहां चले आगे क्या कह रहे हैं यहां पे यह दिवाने यानि कि यह जो आजादी के दिवाने हैं जो मस्ताने हैं जो वीर हैं यह क्या कहते हैं कि हम जहां पर भी जाते हैं वहां पर हम मस्ती का आलम मतलब पूरे संसार में हम खुशियां लेकर जाते हैं हम धूल उडाते जहां चले और हम जहां पर भी जाते हैं सबी लोगों में हम एक जोश की भावना भर देते हैं आप लोग याद कीजी अपने कुछ वीरों को जैसे भगत सिंग बहुती कम उमर में उन्होंने जो है देश को अजाद करने की ठानी और देश के लिए हंस्ते हंस्ते वो सूली पर चड़ गए और भी आप इस तरीके के वीरों को याद कर सकते हैं यहाँ पर उन्हीं वीरों की बात हो रही है कि वो जहाँ पर भी जाते थे अपने देश के लिए वो जो है सबी लोगों में एक अलग सी मस्ती यानि एक अलग सी खुशी का माहौल पैदा कर देते थे आए बनकर उल्लास अभी आशू बनकर बहर चले अभी सब कहते ही रहे गए अरे तुम कैसे आए कहां चले अब यहां पर वो वीर क्या कहते है अभी हम आप लोगों के पास हैं तो आप लोगों को बहुत खुशी हो रही है लेकिन हो सकता है अगले ही पल हमें सरकार की तरव से अंग्रेजी सरकार की यहां पर बात हो रही है कि हमें अभी पकड़ कर ले जाए तो आप लोगों की लुप बहुत खुश हो है लाकिन जब हो जाते हैं तो हमारा मन भी वातवरन अगर वर्तमान में सैनिक जब छुटी आते हैं अपने घरों पर जब भी आते हैं तो घर में पूरा माहौल पूरा वातावरन एक प्यार भरा वातावरन हो जाता है लेकिन जब वो जाने लगते हैं तो बच्चे भी और मा के मन में भी और सभी के मन में एक थोड़ा सा टीस पैदा हो जाती है तो यहाँ पर उन वीरों की बात की जा रही है कि यह वीर जो है अभी हसी खुशी अपने परिवार में है लेकिन जब वो वहाँ से जाते हैं या उनको अंग्रेजी सरकार के दौरा पकड़ लिया जाता है तो कैसा महोल हो जाता है तो सभी की आखों में ठोड़े आसू यनि सभी की आखे थोड़ी नम हो जाती है और सब उस समय कहते ही रह गए कि उस समय सब क्या कहते रहे अरे तुम कैसे आए कि तुम अचानक से तो आ गए और एकदम से तुम कहां चल दीए मतलब तुम कहां जा रहे है जैसे आप लोगों की घर कोई आता है आप लोग उसको जाने नहीं देना चाहते हो आप कहते हो अभी तो तुम आयो थोड़ी देर और बैठो ना थोड़ी देर और मेरे साथ खेलो ना तो बच्चे अपने दोस्तों के साथ भी ऐसा करते हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं किस और चले हो चले यह मत पूछो चलना है बस इसलिए चले जग से उसका कुछ लिये चले जग को अपना कुछ दिये चले दो बात कही दो बात सुनी कुछ हंसे और फिर कुछ रोए छक कर सुख दुख के घूटों को हम एक भाव से पीए चले यहां पर वीर सपूद क्या कह रहे है कि किस और चले यह मत पूछो अगर कोई समाज में या कोई भी उनका अपना जो होता है कोई रिष्टेदार या क्स्वम माता पिता अगर पूछते हैं कि तुम किस और जा रहे हो कौन से दिशा में जा रहे हो क्या करने जा रहे हो तो वीर सपूद क्या कहते है कि यह मत पूछो क्योंकि वो अभी किस भावना में है पूरी देश प्रेम की भावना में अपने देश को वो क्या करना चाहते है आजाद करना चाहते है तो इसलिए उनको कुछ पता नहीं है कि देश को आजाद कैसे करेंगे वो लेकिन वो उस दिशा में चल पड़े हैं इसलिए वो कहते हैं हमारी कोई निश्चित दिशा नहीं है इसलिए हम से यह मत पूछो कि हम किस और चल रहे हैं चलना है बस इसलिए चले इस पंक्ति का अर्थ यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि चलना है मतलब उन्होंने क्या ठाना है कि हमें देश को आजाद करवाना है हमें नहीं पता कि हम किस दिशा में जाकर देश को आजाद करवा सकते हैं लेकिन हमें चलना है इस रास्ते पर पर हमें इतना पता है कि हमें देश को आजाद करवाना है लेकिन यह नहीं पता है हमारे को कोई निश्चि दिशा नहीं पता है कि किस दिशा में जाकर हम देश को आजाद करवा सकते हैं इसलिए हमें देश के लिए अपने प्राणों की बली दे देनी है इसलिए हम निश्चि क्या कह रहे हैं जग से उसका मतले हमने कुछ अच्छे पल इस संसार से लिए हैं जग से उसका कुछ लिए चले मतले कुछ अच्छे पल इस संसार से हमने लिए हैं और जग को अपना कुछ दिये चले और कुछ अच्छे पल हमने भी इस संसार को दिये हैं इस दुनिया में हमन प्राण नुच्छावर करने वाले होते हैं दो बात हमने अपनी कही और दो बात हमने अपने घर वालों की सुनी कुछ बाते मतलब क्या आर्थ है यहां पर कुछ बाते हमने इस संसार की सुनी और कुछ बाते हमने अपनी कही कुछ हसे और कुछ फिर कुछ रोहे कुछ हसे मतलब कुछ उसमें बाते ऐसी थी जो की हमरे को सुख देने वाली थी जिस पर की हम हसे और कुछ बाते ऐसी भी थी जिस हमें बहुत दुख हुआ तो उस पर हम रोहे चक कर सुख दुख के घूटों को हम एक भाव से पिये चले चक कर का यहाँ पर शब्द है जी भर कर मतलब हमने इस संसार में सुख और दुख के घूट मतलब सुख दुख के अनुभाव गूट का अर्थ यहाँ पर उसमें दिया गया है अनभव के अर्थ में दिया गया कि हमने इस संसार में सुख और दुख दोनों के अनभवों को चक कर मतलब जी भर कर पिया है हम एक भाव से पिये चले एक भाव का अर्थ यहाँ पे आप लोगों को समझना होगा कि हमने जाती धरम संपरदाए सब कुछ भुला कर चैसा नहीं है कि यदि सुख आया तो हम लोग इतना जादा सुख में मस्त हो गए कि हमने अपने देश की परवा नहीं की और दुख यदि आया तो हम लोग इतने दुखी नहीं हुए कि हमने फिर भी देश की परवा नहीं की यानि चाए सुख की घड़ी आई या दुख की घड़ी और यदि कोई दुखी है उसको भी हमने एक समान भाव से देखा उससे जाती दरम संपरताय की आधार पर हमने कोई भेदबाव नहीं किया तो हमने सुख और दुख के घूटों को सुख और दुख के अनबों को एक समान भाव से हमने जेला या सेहन किया उसकी हमें कोई शिका अबाद रहें रुकने वाले हम स्वम बंदे थे और स्वम हम अपने बंदन तोड़ चले यह अपनी पंक्ति का अंतिम अंत्रा है जिसमें कवी क्या कहते हैं बिखमंगे यहां पर किसको कहा गया है बिखमंगे गारति यहां पर इस संसार को कहा गया है ठीक है हम बिखमंगों क कि दुनिया में बिक मंगो की दुनिया यहां पर संसार को कहा गया है जिसमें कभी क्या कह रहे हैं यह जो दुनिया के परवर्ती होती है केवल और केवल लेने की परवर्ती होती है आप लोगों ने भी बहुत बार देखा होगा कि आप लोगों किसी से भी जब आप मिलते हैं ये लेने का भाव रखते हैं अपने देने का भाव किसी-किसी के अंदर होता हि हम जैसे हम अमारे भाषत देश में यह वोना चाएं अमेरिका में तो यह हम लोग बहुत तुल ना करते होंगे। हमारे बारत देश यहा इतना पीछे है हम अपने देश से बहूत कुझ चहाते हैं। आप लोगे यह वरतमान में भी यह है। इसलिए कवी थे लिए इस संसार को कैसा कहा बिखमंगा का है कि ये सिरफ दुनिया से भीक की तरह मांगता रहता है हम लोगों की भी ये परवर्ती होती है कि हम केवल इस दुनिया से मांगने की उमीद करते हैं उससे कुछ चाहते हैं लेकिन ऐसा तो कोई कोई होगा ना जो भारत देश के लिए ये सोचेगा कि मुझे अ निकल रहे हैं यह हमारा देश के परती योगदान नहीं है यह हमारा स्वार्थपन है कि हम देश के लिए योगदान देना ही नहीं चाहते हैं तो बात यहां पर बिखमंगो की दुनिया यहां पर कवी कह रहे हैं यह दुनिया की परवर्ति क्या है केवल और केवल लेने की ह लेकिन स्वच्छान्द लुटा कर प्यार चले हम लोग इससे बिना कुछ लिए स्वतंत रूप से इस पर अपना सब कुछ निचावर करके चल पड़े हैं यहाँ पर क्या कह रहे हैं यहाँ पर उन वीर सपूतों की कहानी उन वीर सपूतों की जुबानी बात कहीं जा रही है कवी के द्वारा कि हम ने बिना कुछ उमीद किये इस अपनी भारत मादेश पर हम अपना सब कुछ लुटा कर चल पड़े हैं हम एक निसानी सी उर पर उर यहाँ पर किसको कहा गया है ठीक है निशानी मतलब चिन अब क्या है कि कवी यहाँ पर क्या कह रहे हैं हम एक निसानी सी उर पर ले असफलता का भार चले इन वीर सपूतों ने बहुत प्रियास किया कि हमारा देश आजाद हो जाएं लेकिन हुआ क कि इनके होते होते देश आजाद नहीं हो पाया तो क्या कहते हैं ये वीर सपूत उनके दिल पर एक भार है यहाँ पे उर्ज जो है हरद्य के लिए यूज किया गया शब्द है कि हमारे दिलों पर एक निसानी सी मतलब ऐसे चिन हैं किसके चिन है वो असफलता कि यानि हम अंग भारत देश को यहाँ पर आजाद नहीं कर पाए अंतिम पेरग्राफ में अंतिम अंत्रे में क्या कहते हैं कभी अब अपना और पराया क्या आबाद रहे रुकने वाले हम स्वम बंदे थे और स्वम अपने बंदन तोड़ चले यानि जो ये वीर सपूत है ये देश के कितने दुखी होंगे उस समय इनके अंदर से अपना और पराया मतलब हम सारी दुनिया को ही ये क्या मान रहे हैं अपना मान रहे हैं पराया किसी को नहीं मान रहे हैं किसी को भी अपना पराया नहीं मान रहे हैं आब क्या कहते हैं आबाद रहे रुकने वाले आबाद मतलब सुखी क्या कहते हैं जो भी इस देश में हैं जो इस देश में रुके वे हैं वो सब कैसे रहे वो सुखी रहे हम स्वम बंदे थे और स्वम हम अपने बंदन तोड़ चले स्वम बंदे थे मतलब हम जो है अब इन लोगों से हमने स्वम ही प्यार किया था ऐसा नहीं ता कि किसी जो भावना होती है वह हमारे उंदर स्वम ही बन रोती है इसलिए कैते हैं हम स्वम बंदे थे और स्वम हम अपने बंदन तोड चले यानि हमने स्वम ही सभी लोगों से प्यार करना सीखा था और हम और देश पर अ निश्वार होकर अपना इन लोगों से स्वब्धन ही बंदन तोड रहे हैं यानि हम देश की अजादी के लिए स्वाधिनता या इसे बंदनों को हम तोड रहे हैं विद्यार्थियों मुझे लगता है कि मैंने हर एक पंक्तिक आर्थ आप लोगों को बताने में यहां पे काम्याब रही होंगे अगर आप लोगों को फिर भी कुछ समझ में नहीं आया तो आप मुझे जो है इसके बारे में बता सकते हैं धन्यवाद मिलते हैं अगली वीडिय कि अन्यवाद में पड़ियों में यहां जाया जा एक रचित में लोगों तो आप से जाएं कि लोगों कि लोगों कि यद्यू है एक लोगों कि यहां ठुना उन्यवाद सत्तों प्राद और में तो